अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी Gobhi Matar Masala restaurant style. चलिए फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं। अब हम लेंगे सबसे पहले गोभी। इसे आपने क्या करना है, इस तरीके से तोड़कर इसके फूल अलग कर लेने हैं। आधा किलो गोभी को हमने पहले अच्छे से तोड़ लिया, धोकर छन्नी में डाल दिया ताकि इसका जितना भी पानी है वो निकल जाए। गोभी को हम मैरिनेट करेंगे तो उसी का मसाला हम यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेते हैं। एक टेबलस्पून राई का तेल, वन टीस्पून नमक जाएगा और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर जाएगा, इससे अच्छा सा रंग आ जाएगा। वन टीस्पून जाएगी इसके अंदर हल्दी पाउडर का, वन टीस्पून जाएगा भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर जाएगा, वन टीस्पून जाएगा इसके अंदर चाट मसाला पाउडर का, वन टीस्पून जाएगा धनिया पाउडर इसके अंदर और आधा टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च जाएगी। वन टेबलस्पून जाएगा बेसन यानी चने का आटा जाएगा इसके अंदर और वन टेबलस्पून ही हम इसके अंदर दही डालेंगे ताकि मसाला अच्छे से बन जाए। अब इसके अंदर जाएगा वन टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, आधा इसके अंदर जाएगा नींबू। सब मसालों को अच्छे से मिक्स करना है और ऐसा ना आपको बनाकर तैयार कर लेना है, मतलब सब कुछ मिक्स हो जाना चाहिए। अब जो गोभी को हमने छन्नी में डाल कर रख दिया था ताकि उसका पानी निकल जाए, गोभी को इसके अंदर ऐड कर देना है। अच्छे से मसालों के साथ मैरिनेट करना है। आप चाहे तो आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं, मगर हम इसे फ़ौरन से बना लेंगे। लेना है आपने एक पैन, एक टेबलस्पून हम इसके अंदर डालेंगे ऑयल का, क्योंकि हमने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का भी इस्तेमाल किया है यानी राई के तेल का भी इस्तेमाल किया है। तो एक टेबलस्पून आपने डालना है ऑयल और स्लो फ्लेम पर इसे इतना पकाना है कि ये अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हो जाए। बेसन है तो सारे मसाले इसके ऊपर जो है वो अच्छे से कोट हो जाएंगे। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपकी गोभी जले नहीं, अच्छे से ये मसालों के साथ पक जाए। दो से तीन मिनट में देखिए अच्छे से गोभी पर कलर आ गया और पक भी गई है। तो आपको गोभी को बाहर निकालना है। उसी पैन में हमने डालना है दो टेबलस्पून ऑयल का और इसके अंदर जाएगा दो पिंच जितना हींग, वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून जाएगा इसके अंदर राई दाने का, एक मीडियम साइज़ की प्याज जाएगी इसके अंदर। प्याज को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। वन टेबलस्पून जाएगा अदरक और लहसुन का पेस्ट। ये डालकर हमें अच्छे से भून लेना है ताकि इसमें से कच्ची स्मेल ख़त्म हो जाए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक टमाटर, जिसे हमने मिक्सी जार में डालकर बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया। इसके अंदर जाएगा वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून हल्दी पाउडर जाएगा, वन टीस्पून जाएगा भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून जाएगा इसके अंदर धनिए पाउडर का। ये सारे मसालों के साथ हमें अच्छे से भूनना है। ये टमाटर जो है इसे हमें अच्छे तरीके से मसालों के साथ चार से पाँच मिनट अब हम इसे भूनेंगे ताकि इसकी कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब जो मसाला बाउल में बच गया था जिसमें हमने गोभी को मैरिनेट किया था वो मसाला भी इस वक्त आपको डाल देना है। ढक्कन लगाकर हमने इसे पाँच मिनट तक कुक किया। देखिए तेल नज़र आ रहा है, मतलब हमारा मसाला ना बहुत अच्छे से पक चुका है। आधा कप इसके अंदर जाएगा मटर। मटर डालकर मसालों के साथ भूनना है। अब इसके अंदर जाएगी गोभी। गोभी और मटर को अब बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, अच्छे से हमें सारी चीज़ों को मिक्स करना है। ढक्कन लगाकर हम इसे पकाएंगे तीन से चार मिनट। उससे पहले आपने वन टीस्पून कसूरी मेथी को हाथों पर क्रश करके ऐड करना है। और ये देखिए दो से तीन मिनट में हमारी Gobhi Masala बनकर तैयार हो गई है। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर डालना है हरा धनिया, हरी मिर्च। बहुत ज़्यादा ना आपने मटर और गोभी को डालकर नहीं पकाना है क्योंकि गोभी पहले पक चुकी है, मटर को पकने में टाइम नहीं लगता है और मसाला भी हमारा बहुत अच्छे से पक गया है। अब फिर आपने क्या करना है, सर्व करना है। Gobhi Masala हमारा बनकर तैयार हो गया है। रोटी के साथ, राइस के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। घर पर रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी बनाइए, घर वालों के साथ एंजॉय कीजिए, अपना ख्याल रखिए, दुआओं में मुझे याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।